आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान बात करें यहाँ से अगर आप सोयबीन की तो सोयबीन का फरवरी वादे देख रहे हैं 6600 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है सोयबीन में बनती नजर आ रही है अभी थोड़ी देर पहले जो सोयबीन का वाइदा बजार था और सरसर सोपर भी गया था लेकिन अब देख रहे हैं कि 6600 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है आपको पता दें कि सोयबीन काफी महीनों से एक सीमित दारे में ट्रेड गरती नजर आ रही है 5900 तक भी उससे पहले हमने देखा था कुछ महीनों पहले देखा था कि नीचे में सोयबीन 500 तक भी गई थी लेकिन उसके बाद धीरे धीरे जो कीमते हैं रीकवर हुई फिर 6000 की उपर सस्टेन हो गई 6000 नीचे में और उपर में 6450,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 पुपता नजर आता है लेकिन इस बार ऐसा देखने को नहीं मिला है कीमते बले ही सीमित तैरे में हो गई हो लेकिन नीचे नहीं किरी है उसका एक मुख्य कारण ये है कि विदेशों में सोयवीन की जो कीमते हैं उनमें काफी शांदार तेजी देखने को मिली है आपको बता द वारा उसके उत्पादन अनुमान में कटोती की गई है उसका मुख्य कारण ये रहा है कि जैसे वहाँ पर जो सूखे के हालात हैं सूखे के हालातों की वज़ा से वहाँ पर जो सोयवीन की जो फसले हैं वो गर्मी में जुलस गई है जिसकी वज़ा से सोयवीन का उत्पाद इस बार देखने को नहीं मिलेगा हाना कि ब्राजील का जो एक्सपोर्ट है का मुत्पादन रहने के बावजूद भी बड़ा है चीन ने आयात किया है और अर्जेंटीना और ब्राजील सोयबीन के पूरी दुनिया भर में सोयबीन में काफी बड़ी हिस्सेदारी रखते हैं वो इसी बात से पता लगाया जा सकता है कि साल 2020 में ब्राजील और अर्जेंटीना की जो सोयबीन की जो हिस्सेदारी थी वो लगबग पूरी दुनिया में सोयबीन में आधी बैठी थी यानि कि ब्राजील और अर्जेंटीना की पूरे दुनिया में सोयबीन की जो सोयबीन में घट बढ़ की रूप में कितना बढ़ता है अभी बात करेंगे हां से अगर भारत की तो भारत में मंडियों में सोयबीन की आवकें बिलकुल नाके बरावर देखने को मिल रही हैं सोयबीन की जो कीमते हैं वो सीमित दारे में हैं दरसल अभी चुनाव हैं खादे तेलों के दाम घटा दिये थे पहली बार ऐसा हुआ है कि जो MSP की जगा MRP घटी है वो चुनाव की वजा सही घटी है जैसे ही चुनाव खतम होंगे तो ऐसी ऐसी बड़ी उम्मीदें अभी जानकारों द्वारा लगाई जा रही है कि चुनाव खतम होते ही खादे तेल यानि कि जो अमेरिकी सोयबीन वायदा है वहाँ पर सोयबीन 1570 डॉलर पर देखने को मिल चुकी है हफते के आकरी कारोबारी दिन हमने देखा था कि जो US सोयबीन था फ्यूचर वायदा था वो 1536-1537 डॉलर पर मैक्सिमम ट्रेड करता नजर आया था वहीं अब देख रहे ह कारोबारी दिन सोमवार के दिन US सोयबीन फ्यूचर 1571 डॉलर पर ट्रेड करता नजर आ रहा है सवा एक फीजदी की बड़त देखने को मिल रही है तो इसी बात से अंदाजा लगा जा सकता है कि आगे जाकि सोयबीन में कैसा रुझान रहेगा सोयबीन में आने वाले दिनो के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा उनके मुताबिक सोयबीन आने वाले दिनों में 6900 तक का जो लेवल है वो दिखा सकती है वायदवाजार के अंदर जिसका असर हाजी पर भी जरूर परतावन अजर आ सकता है दूसरा अगर 6900 के उपर कीमते सस्टेन हो जाती है सोयब द्वारा तो उसका असर भारत में भी कीमतों पर जरूर देखने को मिलेगा और कच्चा तेल की बात करें तो कच्चा तेल वैसे भी महंगा हो रहा है कच्चा तेल का जो सपोर्ट है वो पाम तेल को मिलता है पाम तेल का रिफाइंड को और रिफाइंड का सोयबीन को तो य जिस दिन चुनाव खतम होंगे उसी राथ से अगले ही दिन पेट्रोडीजल की जो कीमते हैं वो बढ़ जाएंगी आपको बता दें कि इंटरनेशनल मार्केट में जो कच्छा तेल है वो लगभग 94 डॉलर प्रती बैरल पर पहुंच चुका है और सरकार दिवाली के आसपास क बात है जब सरकार ने आखरी बार पेट्रोडीजल की कीमते बढ़ाई थी सरकार ने भी कहा था कि आगे जैसे चुनाव हैं तो उसकी मद्दे नजर भी पेट्रोडीजल की कीमते थी वो बढ़ानी बंद कर गई थी लेकिन वो बंद भी तब हुई थी जब सरकार ने पहले क काफी जादा बढ़ा दी थी, 100 रुपे के आसपास तो पेट्रोल अभी भी देखने को मिल रहा है, और अगर इंटरनेशनल मार्किट के अंदर कच्छ तेल की कीमते हैं, वो लगातार बढ़ती रहती हैं, तो उसका असर बाकी कमुनिटीज पर भी पड़ेगा, सबसे पहले त एंटर की कच्छ तेल, 100 रुपे पार जा सकता है, 100 रहरते मान में 94 रहें प्रती बहरेल हैं, अगर 100 रहर होता है, तो उसका असर भायत में प्येट्रोल डीजल की कीमतों पर जूरुर पढ़ेगा, प्येट्रोल और डीजल बहुत मेहंगा हो जाएगा, और उसका असर सारी क सारी कमुनिटीज पर पड़ेगा और आमजन की जेब पर पड़ेगा तो सारी कमुनिटीज में सोयवीन भी शामिल है तो उसका असर भी सोयवीन की कीमतों पर ज़रूर पड़ता नजर आएगा और विदेशों से में जो तेजी का जो असर है वो भी घरेलू सोयवीन की कीमतों पर देखने को मिलता रहेगा भारत में बले ही सोहेवीन का जो उत्पादन अनुमान है सोपा द्वारा पहले 119 लाक टन दिया गया था फिर सोपा ने खुदी घटा कर उसको 112 लाक टन के आसपास कर दिया 7 लाक टन घटा दिया हाला कि उत्पादन बढ़ाया हुआ बताया जा रहा था लेकिन अब ये खहर वक्ती बतायागा कि आने वाले दिनों में सोवीन को उत्पादन के असर है सकता है पूरे आखड़े क्या कहते हैं लेकिन जो सप्लाई है आयात करने से तो अच्छा ही है कि पहले जो अपने भी जरूरी है दिलवाना और विदेशों में तेजी रही तो उसका सपोर्ट सोवीन को तो मिलेगा ही मिलेगा जम्मू कश्मीर से कन्या कुमारी था एहमदाबाद से अगर तला तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान